हेलो दोस्तों, welcome back to the channel. दोस्तों आज के इस video में मैं आपको transform property के बारे में बताऊंगा, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ है CSS में और आपको जानना ज़रूरी है। तो दोस्तों इससे पहले मैंने आपको एनिमेशन और ट्रांजिशन के बारे में बताया था कि कैसे यूज़ करते हैं, तो वैसे ही एक और प्रॉपर्टी होती है वो है transform property. तो आज उसके बारे में हम लोग देखेंगे। और दोस्तों यहाँ पे मैंने कंप्लीट जो है CSS tutorial बना दिया है हिंदी में, तो आप जा करके देख सकते हैं। और दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे करते क्या है, अपना विजुअल स्टूडियो कोड ओपन कर लेते हैं। और यहाँ पे मैंने एक transform वन नेम से फोल्डर बनाया था डेस्कटॉप पे और ये मैंने ओपन कर रखा है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग करेंगे क्या, index dot H T M L page बनाएंगे, ठीक है। Index dot H T M L बना लिया। अब दोस्तों यहाँ पे एक्सटर्नल CSS से लिंक करना है, तो यहाँ पे मैं CSS लिखूंगा और यहाँ पे CSS के अंदर जो है स्टाइल डॉट CSS लिखेंगे, ठीक है। स्टाइल डॉट CSS लिख दिया और ये मैंने ओपन कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पे index dot H T M L में बॉयलर प्लेट लगा देते हैं एच टी एम एल की, ये लगा दिया। और यहाँ पे टाइटल में लिख देते हैं transform, ठीक है। तो ये मैंने लिख दिया transform. अब यहाँ पे क्या करना है, लिंक करना है एक्सटर्नल CSS से, तो ये लिख दिया और यहाँ पे CSS और ये लिख दिया स्टाइल डॉट CSS। अब यहाँ पे div dot box one name से एक मैंने वो बनाया और यहाँ पे क्या करते हैं, चैनल का नाम लिख देते हैं, ठीक है। ये चैनल का नाम लिख दिया। अब स्टाइल डॉट CSS में चलते हैं और इसके अंदर स्टाइल करते हैं। जब भी आप स्टाइल करिए तो दोस्तों ये आपको मार्जिन यहाँ पे ज़ीरो परसेंट कर लेना है और जो पैडिंग है वो ज़ीरो परसेंट कर लेना है और जो बॉक्स साइजिंग है, ठीक है, जो यहाँ पे बॉक्स साइजिंग है वो यहाँ पे आपको बॉर्डर बॉक्स कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पे जो है बॉडी के अंदर चलना है। बॉडी के अंदर को दोस्तों यहाँ पे जो विड्थ है वो हंड्रेड वी डब्ल्यू कर देता हूँ और एक मिनट, और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो हाइट है, ठीक है, जो हाइट है उसको हंड्रेड वी एच कर देते हैं। और जो यहाँ पे डिस्प्ले है, ठीक है, अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, डिस्प्ले को फ्लेक्स बनाएंगे, ठीक है, डिस्प्ले फ्लेक्स। और जो अलाइन आइटम है वो यहाँ पे सेंटर करेंगे और जो जस्टिफाई कंटेंट है, ठीक है, इसको हम लोग सेंटर कर देंगे। तो बॉडी के अंदर जितनी भी चीज़ें होंगी, कंटेंट वगैरह होगा, वो सेंटर पे आ जाएगा। अब दोस्तों जो डॉट बॉक्स वन है उसको हम लोगों को स्टाइल करना है। उसके लिए दोस्तों यहाँ पे जो विड्थ है वो टू हंड्रेड पिक्सल ले लेते हैं और जो हाइट है वो यहाँ पे टू हंड्रेड पिक्सल ले लेते हैं। और जो यहाँ पे बॉर्डर है, ठीक है, बॉर्डर दे देते हैं थ्री पिक्सल सॉलिड, यहाँ पे ग्रीन कलर दे देते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। और इसको क्या करते हैं, इसको भी डिस्प्ले फ्लेक्स बना देते हैं, ठीक है। तो डिव के अंदर भी जितनी चीज़ें होंगी वो भी सेंटर पे आ जाएगी। तो अभी मैं आपको इसे दिखाता हूँ कैसा दिख रहा है, ठीक है। लाइव सर्वर ओपन कर लेता हूँ तो ऐसा कुछ दिख रहा है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि transform property यूज़ कैसे करना है। जैसे कि डॉट बॉक्स वन है, ठीक है। अब इस पर जब होवर करेंगे, ठीक है, जब इस पर करेंगे होवर तो क्या होना चाहिए दोस्तों, एक मिनट, यहाँ पे बॉक्स वन लिख देता हूँ, ठीक है। तो ये जब इस पे होवर करेंगे बॉक्स पे, तो दोस्तों यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि transform property यूज़ हो और transform property के बाद मैं चाहता हूँ कि रोटेट हो, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे रोटेट रोटेट जो है ट्वेंटी डिग्री लिखता हूँ तो क्या होता है दोस्तों, देखिए जब मैं यहाँ पे ट्वेंटी डिग्री लिखता हूँ, यहाँ पे होवर करने के बाद ट्वेंटी डिग्री रोटेट कर गया इधर, ठीक है। पहले टेक मृदुल यहाँ पे ऐसे था, अब ऐसे हो गया, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो ये ट्वेंटी डिग्री रोटेट कर गया। और दोस्तों अगर यहाँ पे मैं 90 डिग्री कर देता हूँ तो देखिए कैसे रोटेट होता है ये। तो दोस्तों ये देखिए पता नहीं चल रहा है कि कैसे रोटेट हो रहा है ना। अब यहाँ पे दोस्तों मैं आपको ट्रांजिशन प्रॉपर्टी यूज़ करके दिखाता हूँ, तब आपको पता चलेगा। ट्रांजिशन ऑल कर दिया, ठीक है, सब में ट्रांजिशन लग जाए, ऑल आपको लिख ही देना है। ट्रांजिशन का ड्यूरेशन कितना होना चाहिए, मान लीजिए दोस्तों यहाँ पे दो सेकंड तक होना चाहिए। और उसके बाद ट्रांजिशन टाइमिंग फंक्शन में मैं यहाँ पे लीनियर लिख देता हूँ, बस। अब देखिए दोस्तों कैसा दिखेगा, ये देखिए दोस्तों 90 डिग्री रोटेट किया और मुझे पता भी चल गया कि कैसे हो रहा है, ठीक है। फिर अपनी वापस उसी पोजीशन पे आ गया। देखिए फिर से मैं आपको दिखाता हूँ, तो ऐसे कुछ हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों अगर मुझे इसको यहाँ पे 180 डिग्री रोटेट करना हो तो देखिए कैसे होगा, ये देखिए आधा पूरा रोटेट कर गया, ठीक है। अब दोस्तों इसी को मुझे अगर जो है 360 डिग्री रोटेट करना है मान लीजिए, ठीक है, मैं आपको यहाँ पे एक्सपेरिमेंट करके दिखा रहा हूँ। तो 360 डिग्री अगर रोटेट करता हूँ तो कैसे होगा, पूरा एक कंप्लीट रोटेट कर गया 360 पे, ठीक ठीक है दोस्तों। तो फिर वो वापस अपनी जो है टेक मृदुल जो है वापस अपनी पोजीशन पे आ गया है। तो इस तरीके से जो दोस्तों यहाँ पे आप रोटेट प्रॉपर्टी को यूज़ करते हैं, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताऊँ, जैसे कि मैंने यहाँ पे ये लिया है, अगर मैं यहाँ पे दोस्तों एक और प्रॉपर्टीज ले लेता हूँ, जैसे कि मान लीजिए बैकग्राउंड इमेज लगा दिया, ठीक है, तो उससे थोड़ा और ज़्यादा जो है बढ़िया दिखेगा। तो एक मिनट दिखाते हैं। तो दोस्तों ये देखिए, ये मैंने यूज़ किया, अब देखिए यहाँ पे आ गया। अब जैसे ही मैंने इस पर होवर किया, ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। तो इस तरीके से दोस्तों आप transform property का यूज़ कर सकते हैं। और मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि मान लीजिए दोस्तों यहाँ रोटेट की जगह स्क्यू आप यूज़ करते हैं, ठीक है, स्क्यू यूज़ करते हैं। और दोस्तों यहाँ पे जो है आप लिखते हैं 20 डिग्री, मान लीजिए यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 20 डिग्री। अब देखिए कैसे रोटेट करेगा। जैसे ही मैंने क्लिक किया तो दोस्तों ये देखिए ऐसे कुछ रोटेट कर रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से जो है आप अपनी वेबसाइट में थोड़ा बहुत डिज़ाइन वगैरह कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे इमेज वगैरह देखिए कैसे हो रही है, रोटेट हो जा रही है, ठीक है। और ये मेरा टेक मृदुल है। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे बड़ा बढ़िया सा लग रहा है, कार्ड हो गया है टाइप का, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे स्क्यू है, मान लीजिए मैं यहाँ पे 90 डिग्री रोटेट करना चाहता हूँ तो कैसे रोटेट होगा, तो देखिए दोस्तों ऐसा कुछ रोटेट हो जा रहा है, ठीक है।
और यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताऊँ, जैसे स्क्यू प्रॉपर्टीज़ हो गई, रोटेट बता दिया, और दोस्तों यहाँ पे एक स्केल प्रॉपर्टीज़ होती है। स्केल से क्या होता है दोस्तों, वो जूम हो जाता है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे मैंने टू यूज़ किया है, ठीक है, स्केल टू मैंने लिखा है। अब क्या होगा, यहाँ पे इसकी जो इमेज है जैसे मैं होवर करूँगा तो जूम हो जाएगी, ठीक है, बड़ी हो जाएगी, देखिएगा दो गुना बड़ी हो गई इसकी जो इमेज है, ठीक है। तो ये होता है स्केल प्रॉपर्टीज़। मान लीजिए दोस्तों यहाँ पे मैं थ्री देना चाहता हूँ, तब देखूँ कैसे हो रहा है, और ये और ज़्यादा इसकी इमेज बड़ी हो जाएगी, ठीक है। ये देखिए दोस्तों, फिर वापस अपनी नॉर्मल पोजीशन पे आ गया। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे स्केल प्रॉपर्टीज़ का यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे एक और प्रॉपर्टीज़ है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, वो है ट्रांस ट्रांसलेट, ठीक है। तो मान लीजिए दोस्तों यहाँ पे मैं ट्रांसलेट लिखता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे ट्रांसलेट मान लीजिए यहाँ पे लिख दिया 150 पिक्सल, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे 150 पिक्सल यहाँ पे वाई एक्सिस में, ठीक है। तो अब देखिए कैसे होगा, ये देखिए, ये दोस्तों देखिए ये वापस अपनी पोजीशन पे आ गया। तो ये होता है दोस्तों transform property. अब अगर मैं आपको बताऊं यहाँ पे मान लीजिए ट्रांसलेट एक्स लिखता हूँ, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे ट्रांसलेट मैंने एक्स लिखा है और यहाँ पे लिखते हैं 50 पिक्सल, ठीक ठीक है, सिर्फ ट्रांसलेट में एक्स में 50 पिक्सल लिखते हैं। अब देखिए कैसा दिख रहा है, ये थोड़ा सा आगे बढ़ जाएगा, ठीक है, मूव कर जाएगा। तो ये होता है ट्रांसलेट। अब दोस्तों यहाँ पे अगर मैं वाई में ट्रांसलेट करना चाहता हूँ, ठीक है, वाई में ट्रांसलेट मान लीजिए यहाँ पे 100 पिक्सल करना चाहते हैं, तो दोस्तों यहाँ पे वाई में ट्रांसलेट कैसे होगा, ये देखिए नीचे आ गया। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताऊँ वाई में ट्रांसलेट हो गया। अगर यहाँ पे मुझे ये जो नीचे आ रही है इमेज, इसको मुझे ऊपर लेके जाना है, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों, आपको सिंपल सा यहाँ पे माइनस लिख देना है बस। तो ये देखिए ये इमेज ऊपर चली गई, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप स्लाइड कर सकते हैं, ठीक है, अपनी इमेज को। तो ये हो गया। तो I hope आपको ये अच्छा लग रहा होगा, ठीक है। और अगर ट्रांसलेट यहाँ पे मैं एक्स में करता हूँ और दोस्तों यहाँ पे माइनस हंड्रेड कर देता हूँ, तो ये इमेज इधर साइड आ जाएगी, ठीक है, ये देखिए। तो इस तरीके से दोस्तों आप transform property का यूज़ कर सकते हैं और और अपनी वेबसाइट को और भी ज़्यादा ऑसम और बढ़िया बना सकते हैं, ठीक है। तो I hope दोस्तों video आपको अच्छी लगी होगी। अगर दोस्तों video अच्छी लगी होगी तो आप इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में।